भाई बहन के स्नेह का प्रतीक रक्षाबंधन आज देश भर में पारंपरिक हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बाँध रही हैं और उनके सौभाग्य, अच्छे स्वास्थ्य के साथ खुशहाली के लिए प्रार्थना कर रही हैं। वहीं भाई अपनी बहनों की सुरक्षा और उन्हें सहयोग का संकल्प दोहरा रहे हैं। कई राज्य सरकारों ने रक्षाबंधन के अवसर पर अपने यहाँ सरकारी बसों में मुफ्त यात्रा का उपहार भी दिया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रक्षाबंधन के अवसर पर लोगों को बधाई दी है। अपने संदेश में उन्होंने कहा कि यह त्यौहार प्रेम, स्नेह और विश्वास का प्रतीक है। श्री कोविंद ने सभी से ऐसे सौहार्दपूर्ण समाज का निर्माण करने को कहा, जहाँ महिलाओं की गरिमा को सर्वोच्च महत्व दिया जाए और वे अपनी आकांक्षाओं को स्वच्छंद रूप से पूरा कर सकें। रक्षाबंधन के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी देशवासियों को शुभकामनाएँ और बधाई दी हैं। इधर छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी रक्षाबंधन के अवसर पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। राज्यपाल ने इस पर्व के अवसर पर सभी के जीवन में सुख शांति और खुशहाली की कामना की है। मुख्यमंत्री ने अपने बधाई संदेश में कहा है कि रक्षाबंधन का पावन पर्व हमारी संस्कृति के गरिमामय उत्कर्ष का प्रतीक है, जो बहनों के प्रति भाइयों के संकल्पों को सुदृढ़ बनाता है। प्रदेश के सभी जिलों से रक्षाबंधन का पर्व धूमधाम से मनाए जाने के समाचार मिले हैं। रायपुर के केंद्रीय जेल में बहनों ने अपने भाइयों को रक्षा सूत्र बांधकर उनके लंबे जीवन की कामना की। वहीं भाजपा महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने बेमेतरा जिले में देवकर चौकी के पुलिसकर्मियों को राखी बांधी। इस मौके पर पुलिसकर्मियों ने उन्हें सुरक्षा का वचन दिया।